हलकाट सवाद अरे चिराक क्यों रगड़ा चैन से न्यूस पेपर भी नहीं पढ़ने देता बोल क्या काम है तु मेरा जी ने इज़द से बात करा मुझे एक कार चाहिए कितने टायर वाली अरे कार में तो चार टायर होता है ना नहीं एक स्टेपनी भी होती है टोटल पांच हुए देख मुझे ग्यान मत दे फड़ा फट कार लेकरा बड़ी वाली इंजन कितने सिसी का होना चाहिए अरे इंजन को छोड़ मुझे कार चाहिए इंजन को छोड़ दिया तो कार चलेगी कैसे अबे तु बात को मत पकड़ यार मेनी भावनाओ का समझना मुझे आने जाने के लिए कार चाहिए पर मुझे ये तो बता आना जाना कहा है अरे मुझे घूमने के लिए कार चाहिए जिसमें एसी लगा हो विंडो एसी कि स्प्लिट एसी अरे कार का अपना एसी होता है अपना एसी मेरी मम्मी कहती है इस संसार में अपना पराया कुछ नहीं होता बहुत माने तेरी मम्मी उनको मेरा प्रणाम कहना हो प्रणाम हाथ जोड़के कहूं कि पैर चुके अरे प्रणाम को भूल जा मुद्दे की बात प्याना प्रणाम को कैसे भूल जाओं, प्रणाम हमारे संसकार का हिस्सा है ब्राता श्री पिलीद, संसकार नहीं, मुझे कार चाहिए जिसमें अपने गल्फरेंड को बिठा कर पिकनिक जा सकू, उसे फिल्म दिखा सकू फिल्म कौन सी दिखाएगा, हॉलिवूड वाली या बॉलिवूड वाली अरे फिल्म में कार कहां से आ गई भै ये तो कार के ड्राइवर को पता होगा मुझे कार नहीं चाहिए, एक टैक्सी बूला दे बस टैक्सी ऐसी वाली चाहिए या बिना ऐसी वाली अबे टैक्सी को मार गोली तू सिरफ एक आटो रिक्षा मंगवार दे बाई आटो डीजेल वाला चाहिए, किसी एंजी वाला प्रभू, आप अपने चिराग में जाकर विश्राम करें, मैं पैदल ही प्रस्तान कर रहा हूँ ऐसे कैसे, मैं तेरा जिन हूँ, मुझे सेवा का मौका दे मैं सिर्फ चिराग रगणने पर ही आता हूँ अरे उट तो, अरे अरे कोई मुझे बताएगा, चिराग में रोश्णी के लिए सेफल लगाऊं कि एलिडी लाइट